सोशल मीडिया पर खूब सुर्ख्यां बटोरने वाला दिली का बाबा का धाबा एक बार फर चर्चा का विश्य बना है हालकि सोशल मीडिया पर वारल हुए बुजर्ग दमपती की कहानी कोरोना महमारी के दोरान उनकी आमधनी से जुड़ी थी जिसने इंटरनेट पर वारल होने के साथ गजब की सुर्ख्यां और सराहना प्राप्त की थी दरसल बाबा का धाबा की वीडियो एक यूट्यूबर गौरव वसान ने 7 अक्टूबर को अपने यूट्यूब चैनल और अपने फेस्बुक पेज़ पर अपलोड की थी उसके बाद लोगों ने बज़ूर के दमपती की मदद के लिए हाथ बढ़ाया था देखते ही देखते यह वीडियो सोशल मीडिया का ट्रेंड बन गया और दूर दूर से लोग बाबा का धाबा में खाना खाने के लिए आने लगे एक मुहीम चालू करेंगे जिससे हम लोग थोड़ा सा चंबा कठा करेंगे और जितना भी कठा होगा चंबा आपको और आपको आण्टी को मैं खुद लाके दूँगा और जितने भी मेरे फॉल्लवर सब्सक्राइबर हैं हम सब मिलके आपकी मदद करेंगे और आपको बिलकुल भी टेंशन मत लीजेगा तो मैं आपको अपना नंबर दे दूँगा आप लोग वहाँ पे आके डोनेट कर सकते हैं और जो भी डोनेशन होगी हम अगली वीडियो एक बार दुबारा बनाएंगे और जितनी भी डोनेशन होगी उस डोनेशन में इनकी हेल्प करेंगे फिर हुआ यूं कि बाबा का धाबा के मालिक कांता प्रसाद ने इस धाबे को फेमस करने वाले यूट्यूबर के खिलाफ पैसो का गबन करने का आरोब लगाते हुए शिकायत दर्ज कराई है लेकिन अब यहाँ बड़ा सवाल यह उटता है कि बाबा ने आखिर शिकायत क्यों दर्ज कराई है इसको लेकर मालूम हुआ कि बाबा का धाबा को फेमस करने वाले यूट्यूबर गौरव वसान पर मदद के नाम पर मोटी रकम हड़पने का आरोप लगा है दरसल दान के पैसे गौरव और उसकी पतनी के बैंक अकाउंट में आये थे लेकिन बाबा ने पैसे के हिसाब में हेर फेरी करने का बड़ा आरोप लगाया है फिलहाल दूसरे पक्ष दुआरा अभी इस बारे में कोई बात नहीं की गई है जिसके चलते अभी FIR दर्ज नहीं हुई है पैसे जो है जो डूसर आए है अपने बेबी को नाम अपने भाई को नाम अपने नाम ये एकाउंट नमर जारे करते उसे पैसे आए है ब्यूर बोर्ड जेसार टाइम्स इंदोर ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइब सरे जेसार टाइम्स और साथी नोटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को दबाए